नमस्ते, मैं हूँ Ravindra Gautam और आप देख रहे हैं Bluntly Speaking. Corona के इस समय में जब चार लाख से ज्यादा संक्रमित रोज हमारे देश से निकल के आ रहे हैं और पहली बार ऐसा हुआ जब कल चार हजार, चार हजार से ज्यादा मौतों का आंकड़ा पार कर गया। पचास परसेंट से ज्यादा हमारे देश से पूरे विश्व भर का जब हम संक्रमित लोगों की डेटा देखते हैं तो पचास परसेंट से ऊपर तकरीबन हमारे देश से संक्रमित लोगों का डेटा निकल के आ रहा है। एक रिपोर्ट ने यह भी बताया कि तकरीबन डेढ़ सौ प्रतिशत मृत्यु का आंकड़ा में हमारे यहां पे इजाफा हुआ है। और ऐसे ही समय पे पिछले कुछ दिनों से पहले Oxygen की कमी हो रही थी, वो अभी भी चल रही है। राज्य मांग रहे हैं, खासतौर से दिल्ली राज्य जो है वो Oxygen की मांग बार-बार करता जा रहा है कि हमारे पास Oxygen की सप्लाई शॉर्ट है। केंद्र कहती है कि हम Oxygen पूरी दे रहे हैं। केंद्र के कुछ मंत्री कई बार ये भी कह देते हैं कि Oxygen का इस्तेमाल ढंग से किया जाए, सही तरीके से किया जाए तो Oxygen जो है, यानी कि मरीज जो है Oxygen ठीक से ले तो उस वहां पे भी शॉर्टेज नहीं होगी, ऐसे भी बयान आते हैं। और इन्हीं सब कड़ियों में अगर आप देखें तो पिछले कुछ दिनों से लोगों के घरों पे, ऑफिसेज में, फैक्ट्रीज में छापा पड़ रहा है कि उन्होंने Oxygen सिलेंडर स्टोर किए हुए, Oxygen Concentrator स्टोर किए हुए हैं और उसकी कालाबाजारी कर रहे हैं। सवाल मेरा यहां पे यह है कि जो Oxygen Concentrator की कालाबाजारी की जो बात कही जा रही है वो कैसे है, किस कानून के तहत वो कालाबाजारी सरकार कह रही है, ये हमें समझना होगा और इसको हम समझना चाहते हैं। क्या कोई व्यक्ति कहीं से कुछ इंपोर्ट करता है तो उसको अपने प्राइस पे बेचना क्या कालाबाजारी कही जाएगी, या सरकार ने इन Oxygen Concentrator के दामों को तय किया हुआ था पहले और जो ये व्यापारी हैं वो उसको उस तय दाम से ऊपर बेच रहे हैं, ये भी हम समझेंगे। अगर कह रहे हैं एक तरफ वो बीस हजार का कंसंट्रेटर है और वो पचास हजार या साठ हजार रुपए का बेचा जा रहा है। सवाल यहां पे एक ये भी आता है कि जब सरकार पेट्रोल तीन सौ प्रतिशत का प्रॉफिट लेके बेचती है तो क्या उसे हम कालाबाजारी नहीं मानते हैं? ये भी एक सवाल है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे।